हेलो दोस्तों, आज मैं आपको analogy का एक important point बताने वाला हूँ। पहले भी कई बार मैंने ये बताया है कि आपको किस पैटर्न में क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। आज मैं आपको ये बताऊंगा, जब भी कई लोग आप क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो आपके एक से ज़्यादा ऑप्शन आते हैं, ठीक है। जैसे किसी का एक आ रहा है, किसी का फोर आ रहा है, ठीक है। तो उससे डाउट होता है कि वो एक में लगाए, फोर में लगाए, तो मैं बताऊंगा आप किस तरीके से उन क्वेश्चन को कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि आप कभी ये मत सोचना कि मैं आपको अपने मन से आंसर बता रहा हूँ। जो भी मैं आपको आंसर बताता हूँ, जो भी आंसर आते हैं क्वेश्चन के, वो ऑफिशियल आंसर होते हैं, एसएससी के ऑफिशियल आंसर। आप चाहे उन पेपर्स को देख सकते हैं, वहीं से मैं लेता हूँ, कोई अपने मन से नहीं बनाए हैं मैंने। जो ऑफिशियल आंसर होते हैं वही मैं बताता हूँ, ठीक है। तो ऑफिशियल आंसर के हिसाब से ही आपको पैटर्न सोचना होता है। यहाँ पर मैं बताऊँगा किस तरीके से आप सोच सकते हैं। analogy का जो ये पॉइंट है, ये आपका number analogy हो या ऑड वन आउट का हो या नंबर ऑड वन आउट हो या आपकी रीजनिंग सेट हो या आपका मिसिंग नंबर हो, काफ़ी जगह ये लगता है, ठीक है। जैसे कभी ऐसा होता है कि आपके लॉजिक जो होते हैं वो अलग-अलग होते हैं, क्योंकि ऐसा होता है रीजनिंग में आपका तर्क शक्ति आप कहते हैं तो तर्क सबके अलग-अलग हो सकते हैं, ठीक है। कई सारे तर्क हो सकते हैं। जैसे ये मैथ्स तो है नहीं, मैथ्स में तो आपका एक आंसर होता है, लेकिन यहाँ पे तर्क से आप अलग-अलग आंसर सोच सकते हैं। जैसे आपके सामने ये क्वेश्चन है, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे हर बच्चा इसको इसका आंसर अलग-अलग देगा, ठीक है। जब तक यहाँ पे आपके पास ऑप्शन नहीं होते तब तक आप यहाँ पे इसके कितने भी आंसर दे सकते हैं, अलग-अलग तरीके से दे सकते हैं। इसलिए कभी भी analogy के क्वेश्चन के लिए ऑप्शन होना ज़रूरी है, क्योंकि ऑप्शन के अकॉर्डिंग ही आंसर बनते हैं। जैसे यहाँ पे मैं कहूँगा, आप कहोगे कि यहाँ पे चार है, नौ है, पच्चीस है, तो कोई इसका बोलेगा कि यहाँ पे दो का स्क्वायर है बोलेगा, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ। कोई इसका दो का स्क्वायर बोलेगा, तीन का स्क्वायर बोलेगा, तो किसी का पाँच का स्क्वायर, तो यहाँ पे किसी का छः का स्क्वायर भी आ सकता है, थर्टी सिक्स आंसर आ सकता है, ठीक है। इस तरीके से अगर आपके पास ऑप्शन नहीं होंगे तो यहाँ पे आप कई सारे आंसर दे सकते हो, क्योंकि यहाँ पे अलग-अलग तर्क से आप दे सकते हो। तो पहला ये है कि आपके पास चार ऑप्शन होने चाहिए, आपको उसी के अकॉर्डिंग आंसर सोचना है। अगर मान लीजिए मान लीजिए आपका ऑप्शन में थर्टी सिक्स है ही नहीं, तो ये लॉजिक वहाँ पे नहीं लगेगा। इस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो अब क्वेश्चन में शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने क्वेश्चन भी लिए हैं जो मैंने कराए थे, तो उसमें अलग-अलग लॉजिक से कई के आंसर आए हैं, तो उनको भी मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ कि आपके जो भी मैंने आंसर बताए हैं आपके एसएससी के ऑफिशियल आंसर होने चाहिए। देखो, कभी भी अगर दो ऑप्शन होंगे, आप ऑब्जेक्शन करते हैं और एसएससी उसे गलत मानता है तो उस उस आंसर को सही मानता है, तो वो उसके सभी को उसका फ़ायदा होता है, वो सभी को नंबर देते हैं। ऐसा नहीं है कि आपने कभी ऐसा हुआ कि किसी क्वेश्चन के दो आंसर आ जाते हैं या गलत होता है तो एसएससी को आप रिव्यू कर सकते हैं, ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, वहाँ पे वो आंसर देता है, लेकिन आपको उसी के तरीके से सोचना होगा जिस तरीके से वो आंसर होते हैं, ठीक है। analogy में जो important point है, ये आपका मोस्ट important point है जो मैं आपको बताता भी हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे हम चलते हैं नेक्स्ट में। अब देखो मैंने आपको ऑप्शन दे दिए, ठीक है। अब आप बताओ यहाँ पे आपका आंसर क्या होगा, सभी एक बार इसको जरूर करके देखें। तो देखो यहाँ पे किसी का थर्टी सिक्स आंसर होगा आ रहा होगा, थर्टी सिक्स वाले का लॉजिक क्या होगा, वो यहाँ पे कह सकता है कि ये टू का स्क्वायर है, ठीक है। नेक्स्ट में थ्री का स्क्वायर है, और नेक्स्ट में आप ये बोल सकते हैं कि दो का है, थ्री का है तो फाइव का स्क्वायर, नेक्स्ट में सिक्स का स्क्वायर होगा, तो वो बोलेगा थर्टी सिक्स आंसर है। नेक्स्ट का किसी का लॉजिक ये भी हो सकता है कि वो ये बोल सकता है कि ये आपका टू का स्क्वायर है, ये थ्री का स्क्वायर है, तो आप देखोगे टू प्राइम नंबर है, थ्री प्राइम नंबर है। नेक्स्ट में वो बोलेगा कि यहाँ पे फाइव का स्क्वायर है और ये प्राइम नंबर फाइव का है, तो नेक्स्ट में सेवन का स्क्वायर होगा प्राइम नंबर, ठीक है। तो यानी कि फोर्टी नाइन भी आंसर हो सकता है इस तरीके से। नेक्स्ट वाला यहाँ पे ये लॉजिक लग जाएगा, वो बोलेगा कि टू का स्क्वायर है और ये जो आपका नेक्स्ट है टू का क्यूब प्लस वन है, ठीक है, नाइन, टू का क्यूब प्लस वन नाइन हो गया, ठीक है, टू का क्यूब एट प्लस वन नाइन। अब यहाँ पे ये भी बोल सकते हैं कि यहाँ पे पाँच का स्क्वायर और ये पाँच का क्यूब प्लस वन, यानी कि एक सौ छब्बीस भी आंसर आ रहा है, ठीक है। अब नेक्स्ट में आप देखोगे यहाँ पे कैसे आ सकता है, आप यहाँ पे लॉजिक ये लग सकता है चार दूनी आठ प्लस वन नाइन आ गया, ठीक है। नेक्स्ट नाइन नंबर कैसे आया, चार को दो से मल्टीप्लाई किया, चार को दो से मल्टीप्लाई किया, प्लस वन ऐड कर दिया। और सेम इसी तरीके से हम देखें तो पच्चीस को दो से मल्टीप्लाई करते हैं, पच्चीस दूनी पचास प्लस वन फिफ्टी वन भी आंसर आ सकता है। तो अगर हम यहाँ पे देखें इस तरीके से तो आपके कई आंसर आ सकते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन कई आ सकते हैं, लेकिन अगर आपके ऐसा, वैसे तो ऑप्शन ऐसे आते नहीं हैं। आप देखो ये तो बेसिक है, पहले तक तो आसान क्वेश्चन आते थे, सिंपल सिंपल स्क्वायर वाले, लेकिन अभी थोड़ा सा ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं जिसमें आपको सोचना होगा, ठीक है। तो इस तरीके से ऑप्शन कम आते हैं, लेकिन फिर भी एक दो ऑप्शन ऐसे मिल जाते हैं क्योंकि आप सोच सकते हैं, सब अपने अपने तरीके से सोच सकते हैं। एक दो क्वेश्चन ऐसे मिल जाते हैं जहाँ पे दो ऑप्शन होते हैं, ठीक है। लेकिन जो भी मैं क्वेश्चन कराता हूँ मैं ऑफिशियल आंसर के साथ कराता हूँ, तो आप निश्चिंत रहिए, जो आपका वो आंसर मैं बताता हूँ वो उसका रियल आंसर है, ठीक है, रियल क्वेश्चन है, रियल आंसर है, तो आपको उसी के अकॉर्डिंग सोचना है, ठीक है। आप सोच सकते हैं क्योंकि अलग अलग आंसर हो सकते हैं, लेकिन ये बात को आप हमेशा ध्यान में रखना, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो इतने आंसर आ सकते हैं। अब देखो यहाँ पे कोई और भी सोच सकता है, उसने कहा कि चार को मैंने तीन से मल्टीप्लाई किया, चार तिया बारह, बारह में से तीन माइनस किया तो नौ आ गया। इसी तरीके से मैं पच्चीस को तीन से मल्टीप्लाई करूँगा तो पच्चीस तिया पिछहत्तर होगा, फिर तीन माइनस करूँगा तो सेवेंटी टू आंसर आ सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप बोल सकते हैं कई आंसर आ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो इन चारों ऑप्शन में से अब आप कहेंगे कि कौन सा आंसर, अगर मान लिया जाए ये चार ऑप्शन आते हैं तो आप कौन सा आंसर वहाँ पे टिक करेंगे। तो इसके लिए जो analogy में होता है आप इसे ऑड वन आउट में भी फॉलो कर सकते हैं, कहीं भी फॉलो कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या प्रायोरिटी याद करनी है, ठीक है। आपको ये देखना है कि कौन सा पैटर्न आपका सबसे पहले आएगा, ठीक है, उस पैटर्न को पहले आपको फॉलो करना है। तो ये ये पैटर्न मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ, जैसे आप देख सकते हैं जो आपकी प्रायोरिटी लिस्ट है, सबसे पहले अगर आप देखेंगे क्वेश्चन में प्राइम का लॉजिक है तो आंसर आपका क्या होगा, प्राइम में होगा। आप देख भी सकते हैं कई सारे क्वेश्चन इस तरीके से होते हैं प्राइम से। अगर यहाँ पे प्राइम है, दूसरे बात प्राइम के बाद स्क्वायर या क्यूब, स्क्वायर और क्यूब को आप एक साथ भी रख सकते हैं, स्क्वायर का लॉजिक भी लग सकता है, क्यूब का लॉजिक भी लगेगा, ठीक है। तो ये priority लिस्ट है, ठीक है। अगर आपका जो भी आंसर आता है तो आप किसके अकॉर्डिंग देखेंगे, सबसे पहले आप देखेंगे प्राइम नंबर है, अगर प्राइम से लॉजिक आ रहा है तो आपका आंसर वो होगा। उसके बाद मैं हर क्वेश्चन में आपको बताता हूँ कि आप किस तरीके से देख सकते हैं, प्राइम देख सकते हैं, फिर स्क्वायर, फिर आप क्यूब देख सकते हैं, फिर उसके बाद मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन देख सकते हैं। डिवीजन और मल्टीप्लिकेशन भी आपका एक साथ आता है, ठीक है, इसको भी आप डिवीजन भी कर सकते हैं, मल्टीप्लिकेशन भी कर सकते हैं। उसके बाद आप एडिशन और सब्ट्रैक्शन भी कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें आप अगर आपके पास स्मॉल डिजिट के नंबर हो, ठीक है, यानी कि टू से थ्री हो, अगर आपके पास फोर फाइव डिजिट के नंबर होते हैं, ये भी मैंने सारी चीज़ें बता रखी है, लेकिन उस समय आप ध्यान नहीं देते हो। अब हर वीडियो में हर क्वेश्चन में तो बताऊंगा नहीं, क्योंकि मैं क्वेश्चन सॉल्व कराता हूँ जो भी प्रीवियस ईयर आए होते हैं। मैं ये सोचता हूँ कि आप सभी ने तैयारी तो सभी ने की होगी, जो भी अभी तक जुड़े हुए हैं सभी तैयारी कर चुके हैं, सभी क्वेश्चन ढूंढते हुए आए कि इन्हें क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन मैंने कराए वो कहीं नहीं मिले, ठीक है, ढूंढते हुए काफ़ी लोग को क्वेश्चन ढूंढते हुए चैनल मिला हुआ है, तो सभी लोग तैयारी करके आए हो, सभी ने पढ़ा होगा। अगर आपके पास चार से पाँच डिजिट का आपका ऑप्शन होता है, यानी कि चार से पाँच डिजिट की आपकी संख्याएँ होती है, तो वहाँ पर आप क्या देखते हैं, डिजिट सम देखते हैं, ठीक है। कई कई जगह आपका ये भी होता है, जैसे आप देखेंगे चार दो तीन इस तरीके के लॉजिक, इस तरीके के क्वेश्चन होते हैं। यहाँ पे पाँच, ठीक है, टेन टू होगा, तो यहाँ पे आप देखेंगे अगर पहले और लास्ट वाले नंबर को मल्टीप्लाई करते तो बीच में आता है। इस तरीके के लॉजिक होते हैं, ठीक है। ये आपकी प्रैक्टिस करने से ही मालूम होते हैं कि किस तरीके से लॉजिक पूछे जा सकते हैं। बाद में जब आप ये सब कर लेते हैं तो इसके बाद यहाँ पे और भी अलग-अलग तरीके के लॉजिक हो सकते हैं, ठीक है, जिसे आप कह सकते हो कि मतलब उसमें कोई एक यही लॉजिक स्क्वायर का नहीं लग सकता। अब देखो स्क्वायर में भी कई पैटर्न होते हैं। स्क्वायर में क्या-क्या पैटर्न होते हैं, जैसे आपने मान लिया कि ये एन है तो एन स्क्वायर माइनस वन वाला हो सकता है, यानी कि आपका पैटर्न क्या होगा, एन स्क्वायर होगा, उसमें से वन घटा रहे होंगे तो ये पैटर्न लग रहा होगा। या ये हो सकता है एन स्क्वायर प्लस वन हो सकता है, एन स्क्वायर माइनस टू हो सकता है, एन स्क्वायर आपका प्लस टू हो सकता है, इस तरीके के लॉजिक हो सकते हैं, एन स्क्वायर प्लस वन हो, एन हो सकता है। तो ये सारे पैटर्न लगते हैं, ठीक है, आपको देखना पड़ता है। मैंने आपको पहले भी बताया, जैसे आपके पास क्वेश्चन आया तो आप ये देखें कि ये नंबर कहीं स्क्वायर के आसपास तो नहीं है, माइनस फाइव तक हो सकता है, माइनस सिक्स तक हो सकता है, यानी कि एन स्क्वायर माइनस सिक्स हो सकता है, ठीक है, नंबर से इस तरीके के पैटर्न होते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद जब ये सारे आपको अगर नज़र नहीं आते तो फिर आप मल्टीप्लाई करते हैं, मल्टीप्लिकेशन करते हैं, डिवीजन का देखते हैं और इवन देखते हैं फिर, ठीक है। जैसे मल्टीप्लाई आपने किया, किसी नंबर को किसी से मल्टीप्लाई किया, उसमें फिक्स नंबर ऐड किया, इस तरीके के लॉजिक होते हैं। समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। तो आपको जो पैटर्न फॉलो करना है, जो प्रायोरिटी लिस्ट है, वो आपकी इसी तरीके से। अब इस लॉजिक में आप सबसे पहले क्या देखेंगे, यहाँ पे इसका आंसर क्या होगा। अगर आप देखेंगे ये आपका टू का स्क्वायर है, प्राइम नंबर का स्क्वायर है, ये भी प्राइम नंबर का स्क्वायर है, ये प्राइम नंबर का स्क्वायर है, तो यहाँ पे प्राइम नंबर का स्क्वायर सेवन का स्क्वायर आपका फोर्टी नाइन आ जाएगा। तो अगर आपके ऐसे ऑप्शन आते हैं तो आपका आंसर क्या हो जाता है, फोर्टी नाइन हो जाता है। लेकिन इस तरीके के ऑप्शन अभी मिलते नहीं है, एक या दो ऑप्शन में ज़रूर ऐसा हो सकता है कि आपके अलग-अलग तर्क आएँ, ठीक है। जिस अभी मैं एक क्वेश्चन भी बताऊंगा जो एसएससी में आया हुआ है, तो कई सारे, मैं इसलिए ये बता रहा हूँ कि कई सारे बच्चों के कमेंट आते हैं कि इसका आंसर ये है, इसका आंसर ये है, ठीक है। तो ठीक है, मैं मानता हूँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप गलत सोच रहे हैं, क्योंकि लॉजिक है, लॉजिक तो सबका अलग-अलग हो सकता है, ठीक है। कभी-कभी ऐसा होता है कि एक ही ऑप्शन का जो आंसर होता है उसको भी अलग-अलग तरीके से सोचते हैं, ठीक है। वो भी मैंने कभी नहीं कहा कि गलत है। जो एसएससी का आंसर है वहाँ पर आप अलग-अलग तरीके से उस ऑप्शन में पहुंच सकते हैं, उसके अल्टरनेट सॉल्यूशन हो सकते हैं, लेकिन आपका आंसर वही होना चाहिए, ठीक है। ये बात आप ध्यान में रखना क्योंकि मार्क्स आपको तभी मिलेंगे, ठीक है। और प्रायोरिटी लिस्ट मैंने बता दी है, काफ़ी बार मैं इसे बता सक बता चुका हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो, जैसे मैंने कहा एन स्क्वायर प्लस एन है, तो आप ये भी देख सकते हैं n cube minus n square, इस तरीके के भी पैटर्न होते हैं, ठीक है, समझ में आ रहा है। या एन क्यूब प्लस वन होगा, ठीक है, ये पैटर्न होते हैं, ये सारे पैटर्न होते हैं। आप देखो कि ये बताने की उतनी ज़रूरत नहीं है क्योंकि इतने सारे क्वेश्चन करा कर दिए हैं हमने, आपको पता भी चल गया होगा कि क्या क्या लॉजिक हो सकते हैं, ठीक है। जब भी मैं मैं आपको ये बात बता दूं, जो भी मैं क्वेश्चन कराता हूँ, भले ही आप ये कह सकते हैं कि आपको उसका लॉजिक पसंद ना आया हो, ठीक है, हो सकता है पसंद ना आया हो, वो उसका आसान लॉजिक हो सकता हो, लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि उसका आंसर गलत है, ठीक है, क्योंकि वो आंसर मैंने एसएससी के ही लिए, कोई अपने मन से नहीं बनाए हैं, समझ गए, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये मैंने प्रायोरिटी लिस्ट बना दी। इस तरीके से अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट होता है तो आप इस तरीके से उसे सॉल्व कर सकते हैं। अब जैसे एक क्वेश्चन आया था, ये मैं आपको बता देता हूँ, ये क्वेश्चन analogy का था। अब यहाँ पे आप देखो कि यहाँ पे मैंने जो लॉजिक बताया, यहाँ पे जो लॉजिक बताया, क्योंकि आसानी से दिख भी रहा था, यहाँ पे आप देखो मैंने लॉजिक बताया स्क्वायर वाला, तो स्क्वायर वाला क्या लॉजिक था, यहाँ पे थ्री का स्क्वायर प्लस वन, ठीक है, और यहाँ पे आप देखोगे चार का स्क्वायर प्लस वन, ये लॉजिक था। और इसी इसके इसी के अकॉर्डिंग आप देखोगे कि आपको कौन सा ऑप्शन मिलेगा, आप देखें ये ऑप्शन मिलेगा, पहला ऑप्शन आपको नज़र आएगा यहाँ पे, ठीक है, फाइव का स्क्वायर प्लस वन और सिक्स का स्क्वायर प्लस वन, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा। अब जैसे मैंने बताया स्क्वायर आपने देखा, प्राइम नंबर देखा, तो प्राइम नंबर के आसपास आपको नहीं देखा क्योंकि सत्रह प्राइम नंबर है लेकिन दस नहीं है, इस तरीके से आपने देखा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्वेंटी सिक्स यहाँ पे प्राइम नंबर नहीं है, थर्टी सेवन यहाँ पे प्राइम नंबर है, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप देख सकते हैं, अगर लॉजिक हो सकता है क्योंकि यहाँ पे एक प्राइम नंबर है, लेकिन यहाँ पे आप कह सकते हैं कि सत्रह भी प्राइम नंबर है, ट्वेंटी एट नहीं है, ठीक है, ये आपस में हो गया। इस तरीके से भी आप सोच सकते हैं, ठीक है, स्क्वायर और उसमें। तो ये इसका मैंने आंसर बताया था, लेकिन बच्चों ने कमेंट किए, ठीक है, उन्होंने क्या लॉजिक दिया, ठीक है, उन्होंने क्या लॉजिक दिया मैं इसका बता रहा हूँ कि इसका लॉजिक उन्होंने किया कि अगर हम दस का हाफ करें, या आप कह सकते हो दस को एक बट्टे दो से मल्टीप्लाई करें तो आपका कितना आ गया, फाइव आ गया, और फाइव में तीन से मल्टीप्लाई करें फिर दो ऐड कर दें तो कितना आ जाएगा, सेवनटीन आ जाएगा, पाँच तिया पंद्रह प्लस दो सत्रह आ जाएगा। तो इसी तरीके से उन्हें फोर्थ ऑप्शन चेक किया, बीस का हाफ किया, कितना आया दस, दस को तीन से मल्टीप्लाई किया प्लस दो ऐड किया तो दस तिया तीस प्लस दो बत्तीस आ गया। तो उन्होंने कहा कि उनका ये आंसर भी फोर्थ आंसर है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपका लॉजिक गलत है, ठीक है, लॉजिक सही है, प्रायोरिटी मैंने आपको बता दी, जैसे स्क्वायर आपको देखना है पहले, फिर उसके बाद मल्टीप्लाई बाद में आता है। मल्टीप्लिकेशन से भी कई सारे क्वेश्चन सॉल्व होते हैं, ठीक है, डिवीजन से भी कई सारे होते हैं। ऑड वन आउट में आप देखोगे कोई तीन ऑप्शन डिवीजन में चार से डिवाइड हो रहे होंगे, एक नहीं हो रहा होगा, ठीक है, समझ गए। तो उससे भी होते हैं, ये लॉजिक भी आपके सही है, मैं गलत नहीं कह रहा हूँ, लेकिन एसएससी का आंसर जो है छब्बीस सैंतीस, और आप देख भी सकते हैं कि यहाँ पे जब स्क्वायर से आसानी से आप देख रहे हैं तो थोड़ा टिपिकल नहीं होता, क्योंकि लॉजिक सोच सकते हैं। जब मैंने शुरुआत में क्वेश्चन कराए थे, जब मैंने CHSL के क्वेश्चन कराए थे, जैसे ही आंसर की आई थी तो बच्चों ने डिमांड किया था कि उसके आप क्या कहते हैं आंसर बताएं, लॉजिक बताएं। तो मैंने तुरंत जैसे ही आंसर किया थी उसके बाद उनके लॉजिक बताए थे। तो कई सारे क्वेश्चन में ऐसा भी था कि मैंने देखे क्वेश्चन और तुरंत मुझे लॉजिक बताना था, जो मेरे माइंड में आया वो मैंने बता दिया। और मैंने वहाँ पे ये भी बोला कि आप ये देख सकते हैं कि क्या कहते हैं आपका यहाँ पे इससे आसान लॉजिक भी हो सकता है, इसलिए आपको क्वेश्चन खुद से करने होते हैं। खुद से करेंगे तो आपके ये डाउट भी क्लियर हो जाएंगे, आपके एक से ज़्यादा ऑप्शन आएंगे तो आपको समझ में भी आएगा, ठीक है। बस आप ये निश्चिंत रहिए, जो भी आंसर मैंने बताया वो ऑफिशियल आंसर है, क्योंकि मार्क्स तो तुम्हें ऑफिशियल आंसर पे ही मिलने हैं। और किस तरीके से आप फॉलो कर सकते हैं वो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है, ये आप प्रायोरिटी ध्यान में रख सकते हैं, ठीक है। पहला प्राइम आप देखेंगे, फिर स्क्वायर क्यूब, स्क्वायर क्यूब में कभी क्यूब स्क्वायर भी हो सकता है क्योंकि आसपास ही आप इसको एक ही साथ रखें। मल्टीप्लिकेशन देखेंगे, फिर डिवीजन देखेंगे, ये भी पहले डिवीजन मल्टीप्लिकेशन कुछ कुछ भी हो सकता है। फिर उसके बाद एडिशनल सब्ट्रैक्शन देखेंगे, ठीक है। फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे और भी लॉजिक आ सकते हैं, ठीक है, कि किसी में स्क्वायर भी हो रहा हो, मल्टीप्लाई भी हो रहा हो। जैसे मैं कह सकता हूँ कि एन स्क्वायर इंटू टू भी हो रहा हो या एन स्क्वायर इंटू एन हो रहा हो, इस तरीके से आपका कुछ भी हो सकता है, ठीक है। ये फिर बाद में आता है, अगर आपको ये सारे लॉजिक आपको नहीं दिख रहे, इस तरीके से आप सोचें। बस यही मैंने आपको बताना था। बाकी आप इतने सारे क्वेश्चन मैंने करा दिए हैं, आप उन्हें देख सकते हैं, ठीक है, उन्हें देखें, उसके अकॉर्डिंग आंसर आप भले ही आप क्वेश्चन, मैंने आपको क्वेश्चन प्रोवाइड करे हैं, ठीक है, जितने सारे क्वेश्चन आपके अच्छे लेवल का हैं आप उस सॉल्यूशन को फॉलो ना करें, लेकिन आप क्वेश्चन देख के उसके जो मैंने आंसर बताए हैं उस आंसर को देख के अपने तरीके से सॉल्व करें, ठीक है, क्योंकि सभी तैयारी कर रहे हैं और सभी को पता है किस तरीके से सॉल्व करते हैं क्वेश्चन, तो आप उसको देख के क्वेश्चन देखें और उसका आंसर देखें। बस ये मान लीजिए कि मैंने आंसर आपको गलत नहीं बताया, आंसर वही है जो एसएससी का है। अगर किसी क्वेश्चन में आपके दो आंसर आते तो हो सकता है एसएससी की मिसप्रिंट हुआ हो या क्वेश्चन में कहीं पर गलती हुई हो, हो सकता है, लेकिन मैंने आंसर आपको सही बताया, ठीक है, यही मैंने आपको बताना था। तो आप देख सकते हैं कहीं पर हो सकता है मैंने लॉजिक कोई टफ बता दिया हो, क्योंकि मैंने उसी समय एकदम से क्वेश्चन देखा और मुझे वही लॉजिक आया तो मैंने वही बता दिया, उसका उससे आसान लॉजिक भी हो सकता है। तो आप खुद से ज़रूर करें, ठीक है। मैंने हमेशा कहा है कि खुद से प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ही फ़ायदा होगा, तो आप कर सकते हैं। बाकी यही जो मैंने बताना था यहाँ पे, तो यहीं पे वीडियो को समाप्त करते हैं। आप चैनल को लाइक शेयर कर सकते हैं, ठीक है, सब्सक्राइब करें, ठीक है। तो आप यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank you.